सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची, पूर्वे पूर्वे प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर उटी सिंदुराची, कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची।
जय माता दी मित्रों, आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ Singh rashi का September का sarkari naukri yog। Singh rashi वाले जो चाहते हैं सिर्फ sarkari naukri करना, क्या September के महीने में sarkari naukri yog बनता है? तो यदि आपकी Singh rashi है, Singh लग्न है या आपके नाम से Singh rashi बनती है तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। sarkari naukri के लिए कुछ ग्रह स्थिति का स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। कौन सी है वो ग्रह स्थिति, और इसके साथ हम जानेंगे क्या गोचर के अनुसार September में sarkari naukri yog बन रहा है या नहीं, जन्म पत्रिका में sarkari naukri yog है या नहीं, क्योंकि जन्म पत्रिका में sarkari naukri yog होना बहुत ही आवश्यक है। इसी के साथ ही हम देखेंगे कि क्या September के महीने में दशा के अंतर्गत योग बन रहा है या नहीं। शुरुआत करेंगे गोचर। गोचरीय स्थिति क्या कह रही है sarkari naukri को लेकर, तो यहाँ पर आपके लग्नेश सूर्य हैं जो लग्न में ही अपनी ही राशि में गोचर कर रहे हैं, बुध के साथ गोचर कर रहे हैं, बुध आदित्य योग बना रहे हैं, तो sarkari naukri को लेकर बहुत ही उत्तम योग बना रहे हैं। साथ ही आपके भाग्य के स्वामी मंगल हैं जो धन स्थान में यानी कि सेकंड हाउस में गोचर कर रहे हैं, और आपके टेंथ लॉर्ड कैरियर के स्वामी शुक्र हैं जो ट्वेल्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। sarkari naukri के लिए गोचर में और जन्म पत्री में सूर्य का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, और इसी के साथ उसका दशमेश के साथ यदि किसी भी प्रकार का कोई संबंध बनता है, या तो वो दोनों एक साथ हो या युति संबंध हो या दृष्टि संबंध हो, योग बनता है तो आपका sarkari naukri yog ज़रूर बनता है। तो यहाँ पर गोचर के अनुसार सूर्य स्वग्रही होकर लग्न में गोचर कर रहे हैं, तो sarkari naukri को लेके बहुत ही उत्तम योग बन रहा है। अब आप अपनी जन्म पत्रिका खोलिए, आपकी जन्म पत्रिका में देखिए सूर्य की क्या स्थिति है। उसी के साथ आपने अपने नाइन्थ हाउस और टेंथ हाउस की स्थिति भी देखनी है। नवमेश और दशमेश प्लैनेट अगर सूर्य के साथ किसी भी प्रकार का कोई संबंध बना रहे हैं और सूर्य आपकी जन्मपत्री में मजबूत है तो आप अपने जीवन में sarkari naukri ज़रूर करेंगे। तो जल्दी से देखिए क्या योग बन रहा है आपकी जन्म पत्रिका में। इसी के साथ यदि सूर्य लग्न में अकेले बैठे हों, फोर्थ हाउस में अकेले बैठे हों, नाइन्थ हाउस में अकेले बैठे हों, टेंथ हाउस में अकेले बैठे हों, तो ये बहुत उत्तम योग है सरकारी नौकरी को लेकर। अब हमने जाना कि गोचर के अनुसार भी अच्छा योग बन रहा है September के महीने में और जन्म पत्रिका में भी सरकारी नौकरी योग है। क्या ये योग September के महीने में है? अब आप अपनी जन्म पत्री में महादशा वाला पेज खोलिए और उसके अंदर देखिए कि आपको सूर्य की और आपके नाइन्थ या टेंथ लॉर्ड की महादशा, अंतरदशा या प्रत्यंतर दशा September के महीने में कौन सी तारीख से मिल रही है। जिस तारीख से आपको अंतर या प्रत्यंतर मिल रहा है वो समय है आपके सरकारी नौकरी योग का, यानी कि आपको सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करना चाहिए। आपकी जन्म पत्री में और गोचर के अनुसार सरकारी नौकरी का उत्तम योग है। अब ऐसा नहीं है कि सभी Singh rashi वाले सरकारी नौकरी ही करेंगे, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनकी जन्म पत्रिका में योग होगा पर वो योग वीक बन रहा है, परंतु आप सरकारी नौकरी ही करना चाहते हैं। ऐसी स्थिति में उस योग को मजबूत करने के लिए आपको कुछ उपाय करने की आवश्यकता होगी। उपाय में आप क्या करेंगे, आपने सबसे पहले सूर्य पूजा करनी है, सूर्य को जल चढ़ाना है। ओम गृणी सूर्याय नमः बोलते हुए आप जल अर्पित करेंगे और जो जल फर्श पे गिरेगा उसको आप अपनी आंखों पर लगाएंगे। संडे के दिन पूजा करने के बाद आप एक तांबे का कड़ा धारण करेंगे और धारण करने के बाद उसको अपने हाथ से नहीं निकालेंगे। हर संडे आपने सवा किलो गेहूं मंदिर में दान ज़रूर देना है और जो भी आप दान करते हैं उसका प्रचार नहीं करना है। ये दान आपने बिल्कुल गुप्त रूप से देना है। इसी के साथ ही रोज़ आप अपनी थाली की पहली रोटी, दोनों समय की, लंच और डिनर दोनों समय की पहली रोटी पर घी और शक्कर रखकर आपने गाय को रोज़ खिलाना है और इसको नियम बना लेना है। यदि आपको ऐसा लगता है कि, कि आप ऐसे किसी स्थान पर रह रहे हैं जहाँ पर आपको गाय नहीं मिल पाएगी या बहुत ढूंढने पर भी गाय नहीं मिल पा रही है, तो आप गाय के नाम की रोटी रोज़ निकालेंगे, उन्हें इकट्ठा कर लीजिए। आपके आसपास जो भी गौशाला है या आपके घर के आसपास कोई मंदिर है जहाँ पे गाय की रोटी इकट्ठी की जाती है, आप वहाँ जाकर डालकर आ सकते हैं। इस उपाय को करने से आपका सरकारी नौकरी योग स्ट्रांग होगा और September में बन रहा है आपका सरकारी नौकरी का बहुत ही उत्तम योग। तो मित्रों, यह थी जानकारी कि Singh rashi वालों का September के महीने में किस प्रकार का सरकारी नौकरी योग बन रहा है। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। जय माता दी।